नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करने वाला हूँ एक GREEN ENERGY कंपनीज के बारे में। आप सभी जानते हैं GREEN ENERGY का मतलब है जितने सारे हाइड्रो प्रोजेक्ट होते हैं, जितने सारे विंड प्रोजेक्ट होते हैं, जितने सारे सोलर प्रोजेक्ट होते हैं, तो इस तरीके से प्रोजेक्ट के माध्यम से जो पावर जनरेट होते हैं उसको GREEN ENERGY कहा जाता है। तो इस GREEN ENERGY प्रोजेक्ट में लीडर कौन है, आप सभी जानते हैं अदानी। अदानी अभी भी फिलहाल देखा जाए तो लीडर है। उसके बाद रिलायंस जिस तरीके से टारगेट रखा है वो अदानी को भी टक्कर दे पाएंगे। तो उसके साथ टाटा भी इस कंपनी के ऊपर बहुत पहले से ही काम कर चुके हैं, मतलब काम शुरू कर दिया है। साथ ही साथ गवर्नमेंट कंपनी जैसे एनटीपीसी ये भी इस तरीके से, आ, साथ ही साथ एनएचपीसी, तो इस तरीके से प्रोजेक्ट के ऊपर कंपनी काम कर रहा है। तो मेरे हिसाब से इस प्रोजेक्ट फ्यूचर के लिए एक ब्राइटेबल बिजनेस जरूर बनने वाला है। इस प्रोजेक्ट फ्यूचर में एक अच्छा खासा एक इतिहास तैयार करेंगे। तो अभी से इस तरीके से कंपनीज के ऊपर निवेश करना जरूर चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि देखिए जो प्रोजेक्ट स्टार्टिंग होता है ना, जब कोई कंपनी नया आते हैं तो उसको बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है। इसका मतलब अभी कौन सा कंपनी के ऊपर निवेश करें, कौन सा कंपनी सही में चलेगा कि नहीं चलेगा, इस तरीके से बहुत सारे कन्फ्यूजन हो जाते हैं। क्योंकि इस तरीके से प्रोजेक्ट फ्यूचर में तो आगे तो जरूर बढ़ने वाला है, मगर इतनी ज़्यादा कंपटीटर है, उस कंपटीटर से देखा जाए तो कौन सा कंपनी टिक पाएंगे वो आपको अभी से एक फाइंड आउट करना होगा। तो आज मैं एक ऐसी कंपनी के बारे में बात करूंगा जो मेरे हिसाब से थोड़ा सा पॉजिटिव है। इस कंपनी के ऊपर फोकस जरूर रखना चाहिए। और कंपनी ने एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट दिया, जितने सारे लोगों ने इस कंपनी के ऊपर शेयर खरीद के रखे थे उसका शेयर डबल होने वाला है। तो किस तरीके से डबल होंगे तो वो सारे इन्फॉर्मेशन यहाँ पे डिस्कस करूंगा। तो एक रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा, और अभी तक टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो लर्निंग के लिए और अर्निंग के लिए जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि मैं टेक्निकली जो चार्ट पैटर्न आपको सिखाता हूँ उसी के बेसिस में आपको कॉल वहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। सबसे पहले बात जो आपको मैं यहाँ पे दिखाने वाला, तो कंपनी कौन सा है, कंपनी का नाम है KPI GREEN ENERGY। आप सभी जानते हैं रिन्यूएबल एनर्जी में कंपनी एक लीडिंग कंपनी है, और कंपनी सिर्फ सोलर प्रोजेक्ट के ऊपर नहीं, विंड प्रोजेक्ट के ऊपर भी कंपनी काम करते रहते हैं। तो कंपनी जो देखा जाए जिस प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं वो बहुत इम्पोर्टेंट है और फ्यूचरिस्टिक बिजनेस है। तो आप देख सकते हैं कंपनी का टोटल मेगावाट कितने हैं, सक्सेसफुली कंपनी कैपेसिटी कंप्लीट कर चुके हैं, वो भी 200 मतलब 200 प्लस मेगावाट और 100 1000 प्लस मेगावाट इसका टारगेट है 2025 तक, मतलब 2025 में इसका टारगेट है 1000। सोचिए अभी तो 200 है, 2023 तो स्टार्ट होने वाला है, तो दो साल के अंदर अंदर कंपनी का टारगेट जो है 800 मेगावाट बढ़ाने के लिए, इसका मतलब कितना तेज़ी से उसको काम करना पड़ेगा। और 450 वाट मेगावाट यहाँ पे देख सकते हैं, जो इक्विवेलेंट कैपेसिटी है पावर का, वो भी इसी कंपनी सप्लाई देने वाले हैं। तो एक बहुत बड़ी बात है, इस कंपनी का जो टारगेट है मेरे हिसाब से बहुत बड़ी टारगेट कंपनी लेके रखा है। और आप देख सकते हैं कौन सा कौन सा कैपेसिटी के ऊपर कंपनी काम करते हैं, वो भी यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो कंपनी की जानकारी आपको क्यों दिखा रहा हूँ, क्योंकि देखिए जब कोई कंपनी के ऊपर निवेश करना, आप निवेश करना चाहते हैं तो सबसे पहले कंपनी के कुछ इन्फॉर्मेशन जरूर कलेक्ट करिए। वेबसाइट में जाइए, किसी भी जगह पे से आप कंपनीज के डिटेल्स जरूर जानकारी लीजिए, क्या कंपनी कौन सा प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहा है, उसका फ्यूचर टारगेट क्या है, वो टारगेट को पहले जो टारगेट लिया था क्या वो अचीवमेंट कर चुके हैं। तो चलो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, साथ ही साथ मैनेजमेंट टीम कितना स्ट्रांग है वो आपको देखना है। तो सबसे पहले कंपनी का जो गुड न्यूज़ है वो आपको दे देता हूँ। देखिए बीएसई के वेबसाइट के ऊपर आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं KPI GREEN ENERGY जो आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक बहुत बड़ा अपडेट यहाँ पे दे चुके हैं, वो है कॉर्पोरेट एक्शन। कॉर्पोरेट एक्शन में बता चुके हैं कंपनी 18 जनवरी में 2023, इसका मतलब 18 जनवरी से एक दिन पहले, मतलब 17 जनवरी में आप अगर इस कंपनी का शेयर खरीदारी कर लेंगे, एक मतलब 100 शेयर आप इस आपके पोर्टफोलियो में होगा तो करीबन करीबन आपको और 100 प्लस मिल जाएगा। कुल मिलाकर आपका शेयर हो जाएगा 200। इसका मतलब एक के बदले आपको एक शेयर मिलने वाला है, और भी, भी बोनस के हिसाब से। देखिए बहुत सारे लोगों को ये भी कंफ्यूजन हो जाता है कि मान के चलिए सर अभी प्राइस है आठ नौ सौ रुपया, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, तो नौ सौ रुपया, तो अगर एक के बदले एक शेयर मिल जाएगा तो मेरे पास दो सौ दो शेयर हो जाएगा और मुझे 900 में दो शेयर मिल रहा है, ऐसे बिल्कुल भी नहीं, 900 का एडजस्टमेंट हो जाएगा करीबन साढ़े चार सौ, तो 50% यहाँ पे एडजस्टमेंट हो जाएगा, क्योंकि आपको एक के बदले एक शेयर दे रहा है, तो इसका मतलब वन इस टू वन के रेशियोज के हिसाब से आपको एडजस्टमेंट भी देखने को मिलेगा। तो इसमें, इसमें चिंता करने का कोई ज़रूरत नहीं। देखिए आज मान के चलिए चार साढ़े चार सौ हो गया, तो फिर से अगर कंपनी फिर से ग्रोथ किया और 900 में आ गया तो आपका तो एक्स्ट्रा बेनिफिट हो गया ना, क्योंकि देखिए आपको, आपके पास एक शेयर था, बाद में आपको फिर से एक शेयर मिलेगा। आप कहेंगे सर नौ सौ, नौ सौ से अगर 1800 भी चला जाता तो भी तो मेरा फंड डबल हो जाता। हाँ बिल्कुल, ऐसे, ऐसे बात भी आपके बात भी ठीक है। बोनस मिलना आपके लिए उतना, आप जितना पॉजिटिवली सोच रहे हैं उतना पॉजिटिव, पॉजिटिव नहीं है। बोनस कंपनी इसीलिए इशू करता है कंपनी के फ़ायदे के लिए, क्योंकि कंपनी चाहते हैं, मान के चलिए कोई भी रिटेल निवेशक जिसके पास मान के चलिए हज़ार रुपया है, वो इस कंपनी को खरीदना चाहते हैं तो वो एक शेयर खरीद पाएंगे। अगर उसको दो शेयर खरीदना है तो वो उसको सस्ते में चाहिए, तो वो सस्ते में शेयर ढूंढते रहते हैं। तो इस कंपनी का अगर स्प्लिट हो जाएगा, सॉरी बोनस के कारण ब्रेक हो जाएगा, तब उसको एक हज़ार रुपये में दो शेयर मिल जाएगा। तो इसीलिए कंपनी इस ट्रिक्स को यूज़ करते हैं कि कंपनी को सस्ते दामों में दिखाकर लोगों को अट्रैक्टिव करना, क्योंकि देखिए मार्केट में डिस्काउंट दिया जाता है, इसीलिए आपको अमेजन फ्लिपकार्ट में यही चीज़ देखने को मिलेगा। हज़ार में आपको कोई भी प्रोडक्ट दिखाएगा और आपको बता रहा है कि ये 500 में मिलेगा, 50% का डिस्काउंट। एक्चुअली कंपनी का जो प्रोडक्ट का प्राइस है वो 500 ही है। आप बाज़ार में जाकर चेकआउट करना 500 ही पड़ेगा। तो ये एक साइकोलॉजी होते हैं, इस तरीके से साइकोलॉजी के साथ कंपनी खेलते हैं हमारे साथ। तो आप इस तरीके से पैनिक मतलब कोई एक्साइटेड भी मत होना और कोई पैनिक सिचुएशन भी मत क्रिएट करना। हाँ, आपको कंपनी के ऊपर भरोसा है तो इस तरीके से बोनस स्प्लिट के ऊपर भरोसा मत करिए। आप कंपनी के ऊपर टिके रहिए, एक दिन एक, एक दिन ना एक दिन आपको मल्टीबैगर रिटर्न जरूर मिल जाएगा। तो इस कंपनी का कुछ खासियत मैं बता दूं, पहले बता दूं कंपनी हाई रिस्की कंपनी है, 1500 करोड़ के आसपास मार्केट कैप है। बाकी सारे मीटर बहुत पॉजिटिव दिखा मुझे, जैसे P ratio, return of equity, return of capital employed, सब कुछ बेस्ट लेवल में है। हाँ, एक चीज़ मुझे बहुत वीक लगा वो है कर्जा। कंपनी का कर्जा बहुत ज़्यादा है। अगर आप ध्यान से इस चीज़ को देखेंगे तो कंपनी का जो कर्जा है 2.33% का, इसका मतलब कंपनी जितने इनकम मार्क सॉरी कंपनी का जो मार्केट कैप है, कंपनी जो का इनकम है उससे 10 गुना ज़्यादा कंपनी का कर्जा है, इसलिए 2.33% का कर्जा है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रेशर में कंपनी देखने को मिला। देखिए आज कंपनी का इनकम दिख रहा है, मगर कंपनी का इनकम अगर घट गया तो कंपनी का लॉसेस में चला जाएगा, क्योंकि देखिए प्रॉफिट मार्जिन, सेल्स ग्रोथ बहुत अच्छा है, प्रॉफिट ग्रोथ भी अच्छा दिखा रहा है। कंपनी का मार्केट कैप टू सेल्स भी बता रहा है कंपनी हाई वैल्यूएशन में है। एक रुपया कंपनी को कमाने के लिए चार रुपया देना पड़ रहा है, तो ऑब्वियसली एक वैल्यूएशन के हिसाब से बहुत हाई है। डेप्थ डेटोस डे के बारे में बात करें तो कंपनी के हाथ में पैसा आ रहा है 57 डेज में, तो इसका जो कस्टमर है वो इसको पैसा बहुत लेट में दे रहा है, तो ये भी कंपनी के लिए एक वीकनेस है। तो प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करें तो कंपनी कंटिन्यूसली प्रॉफिट को मेंटेन कर रहा है, ये सबसे बड़ी बात है। इतना बड़ा कर्जा लेने के बाद भी इंटरेस्ट भी अच्छा खासा पेमेंट करना पड़ रहा है। अगर इंटरेस्ट कम होता तो कंपनी को अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट हो जाता। तो रिटर्न के मामले में कंपनी शानदार आपको रिटर्न दिया, धमाका रिटर्न दिया, तो उस हिसाब से निवेश मत करिएगा क्योंकि रिटर्न अच्छा है तो मैं निवेश कर दूंगा, ऐसे बिल्कुल भी नहीं। कैश फ्लो को कैश फ्लो बीच में एक बार नेगेटिव दिखा, बाकी सारे के सारे पॉजिटिव देखने को मिला। इनमें इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ तो इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ तो कंटिन्यूसली यहाँ पे इन्वेस्टर आपको देखने को मिले, जैसे प्रोमोटर और F I S D S सब कुछ आपको पॉजिटिव में देखने को मिला। फिर भी आप एक चीज़ ध्यान से देखिएगा, डी I S ने पहले माल तो खरीद के रखे थे, आज वो माल बेच दिया। और यहाँ पे पब्लिक के पास भी होल्डिंग है अच्छा खासा, क्योंकि इस तरीके से कंपनी के ऊपर पब्लिक ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाते हैं। हाँ, आप, आप कहेंगे सर क्या डी I S और एफ I S इस कंपनी के ऊपर निवेश नहीं करेंगे? हाँ, अभी देखिए अभी 1500 करोड़ का मार्केट कैप है, जब पंद्रह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप हो जाएगा तब इस कंपनी के ऊपर सोचेंगे जरूर, क्योंकि वो इतने छोटे कंपनी के ऊपर उतना हाई रिस्क नहीं लेते हैं। इस कंपनी के चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ तो मैं आपको ट्रेन लाइन ड्रॉ करके दिया था। उस ट्रेन लाइन के हिसाब से आप देखेंगे कंपनी जब से स्टार्ट हुआ continuously higher high higher high बनाते गए और फिर से एक रेंज के ऊपर कंपनी ट्रेड कर रहा है। मेरे हिसाब से रेंज को भी ब्रेकआउट करेगा, ये बहुत स्ट्रॉन्ग है। मेरे हिसाब से यहाँ पे कुछ वॉल्यूम्स क्रिएट हो रहा है। अगर इसको ब्रेकआउट हुआ और लॉन्ग कैंडल मतलब वॉल्यूम कैंडल के साथ, तो जरूर सोचना एक लॉन्ग बड़ा आपको शॉर्ट टर्म के लिए एक स्विंग ट्रेडिंग देखने को मिलेगा। तो अभी देखना है किस तरीके से परफॉर्मेंस होगा कि नहीं होगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो मेरे वीडियो कैसे लगा जरूर कमेंट करना। इसी तरीके से कंटिन्यूसली वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट नया स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए। Bye bye.